हाल ही में Life Good छात्रवती योजना स्कीम को लॉंच किया गया है इस छात्रवती योजना के लिए आविदन फॉर्म भी शुरू कर दिये गए है जिसके तहत अब बारवी पास छात्र छात्राओं को एक लाग की स्कॉलर्शिप प्रदान की जा रही है LG Electronics India Private Limited की अधिकारिक वेबसाइट के माद्यम से जारी की गई सूचना के अनुसार देश के आर्थिक रूप से कमजोर प्रष्ट भूमी के छात्र छात्राओं को वित्य सायता प्रदान करने के लिए इस योजना का शुबारम किया गया है इसके तहट छात्र छात्राओं को एक लाग की छात्र व्रती प्रदान की जाएगी इसके लिए आविदन फॉर्म भी शुरू हो चुके है जिसके लिए आखरी तिती 10 जुलाई रखी गई है कमपनी के और से शुरू की गई योजना की तहट देश का कोई भी व्यक्ति इसका आविदन कर सकता है हाला कि कमपनी के और से कुछ पात्रता रखी गई है जिसको हासल करना बहुत जरूरी है अब बात करते हैं इसके eligibility criteria की undergraduate और post grad courses करने वाले students को ये scholarship मिल सकती है आप first year में है, second year में या third, fourth year में post grad भी आप किसी भी year में हो आप यहाँ पे apply कर सकते हैं क्योंकि ये सिर्फ एक साल के लिए scholarship है तो आप इसे renew नहीं कर सकते यानि कि अगर आपको एक बार ये scholarship मिल जाती है तो आप दुबारा इसके लिए fresh apply नहीं कर सकते है इसका मतलब ये है कि आपको एक बार यानि one type scholarship मिलेगी इसके अलावा बारवी में minimum 60% चाहिए या फिर last year 60% required है अगर 60% से कम है तो आप यह eligible नहीं है इसके अलावा इस योजना में हिस्सा लेने के लिए छात्र छात्रा के परिवार की वारशे काए आठ लाख रुपए से आधिक नहीं होनी चाहिए अब हम आपको बताएंगे कि आपको इस योजना में apply करने के लिए क्या-क्या documents की आवशक्ता है चात्रवती योजना में हिस्सा लेने के लिए आपके पास बारवी की mark sheet या पिछले semester की mark sheet होनी जरूरी है सरकार द्वारा जारी पते का प्रमान पत्र, पारिवारिक आय का प्रमान, आय का रिटन विवरंड, वेतन परची, form 1, BPL राशनकार, तहसीलदार BDP द्वारा हस्ताक्षरित, आय प्रमान पत्र, ग्राम पंचायत से पत्र प्रमान पत्र, कॉलेज प्रवेश का प्रमान पत् कॉलेज स्कूल आईडी शेक्षनिक शुल्क रसीद और शुल्क सनरचना संस्तान से बोनाफाइट प्रमान पत्र लभारतियों के बैंक खाते का विवरंट फोतो अती आवशक रूप से होनी बहुत जरूरी है Live Good Scholarship योजना के लिए छात्र छात्राओं को Online Mode में आविदन करना होगा इसके लिए Online आविदन का Official Link के दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है सबसे पहले आपको इस Link पर क्लिक करना होगा जैसे ही Online Link पर क्लिक करोगे उसके बाद में आपको अपने Mobile नमबर से या Email ID की सायता से रजिस्टर करना होगा Online Registration करने के बाद आपके सामने आविदन फॉर्म खुलेगा जिसके सही तरीके से भढ़ना है और उसके बाद आवशक डॉक्युमेंट अप्लोड करके आविदन फॉर्म को कम्प्लीट करना है उसके बाद आविदन फॉर्म को जब भी आप Final Submit करें उससे पहले सुरक्षित प्रिंट आउट अविश्य ले लेना है इस प्रकार आप छातरवती योजना के लिए आविदन कर सकते हैं जब भी आपका नंबर आएगा आपको कम्पिनी की ओर से सुचित किया जाएगा और आपकी छातरवती पुरस्कृत की जाएगी